नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं vodafone Idea कंपनी यानी Vi कंपनी के बारे में बातचीत करने जा रहा हूँ। अगर आप एक vodafone Idea के ग्राहक है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि vodafone Idea कंपनी की तरफ से अपने जो वीओ वाईफाई सर्विस है वो और दो नए सर्कल्स के अंदर लॉन्च कर दिया गया है। अभी देखिए, वीओ वाईफाई सर्विस काफ़ी साल पहले से जियो एयरटेल के अंदर अवेलेबल था और भारत के हर एक सर्कल्स के अंदर जियो एयरटेल अपने वीओ वाईफाई सर्विस को लॉन्च कर दिया है। लेकिन अगर मैं Vodafone Idea कंपनी की बात करता हूं तो ये एक ऐसा कंपनी है जो वीओ वाईफाई सर्विस को अभी तक पूरे भारत के अंदर लॉन्च नहीं किया है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको वीओ वाईफाई सर्विस क्या है इसके बारे में बताऊंगा, इसका फ़ायदा क्या है इसके बारे में बताऊंगा, उसी के साथ साथ कौन कौन से एरिया के अंदर Vodafone Idea कंपनी अपने वीओ वाईफाई सर्विस को लॉन्च किया है इसके बारे में बताऊंगा। उसी के साथ आप जो स्मार्टफोन यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं क्या वो Vodafone Idea कंपनी के वीओ वाईफाई सर्विस को सपोर्ट करते हैं या नहीं करते हैं उसके बारे में बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, जियो और एयरटेल के अंदर जो वीओ वाईफाई सर्विस को प्रोवाइड किया जाता है वो पैन इंडिया किया जाता है। और सेकंड जो चीज़ है, आपके स्मार्टफोन अगर वीओ वाईफाई को सपोर्ट करते हैं, मतलब स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के ऊपर अगर वीओ वाईफाई मेंशन है तो आप जियो एयरटेल के वीओ वाईफाई सर्विस को यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन Vodafone Idea का सिनेरियो थोड़ा अलग है। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि वीओ वाईफाई सर्विस कौन से काम के अंदर आते हैं। देखिए, बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहां पर मोबाइल नेटवर्क अच्छे तरीके से आपको नहीं मिलते, या आप ऐसा भी हो सकता है कि कहीं पर घूमने के लिए गए हैं और जहां पर घूमने के लिए गए हैं वहां पर मोबाइल नेटवर्क अच्छे तरीके से काम नहीं करते, लेकिन आपके जो स्मार्टफोन है वो लोकल वाईफाई से कनेक्टेड है, किसी भी कंपनी के वाईफाई से कनेक्टेड है। तो वैसे एक टाइम के अंदर वीओ वाईफाई सर्विस अगर अवेलेबल हो जाते हैं या एक्टिवेट हो जाते हैं, आपके मोबाइल फ़ोन के जो वाईफाई सर्विस है उसकी मदद से आप क्रिस्टल क्लियर कॉलिंग यहाँ पर कर सकते हैं। मतलब आपके एरिया के अंदर या आपके मोबाइल सिम कार्ड के ऊपर टावर रहते हैं नहीं रहते हैं, नेटवर्क रहते हैं नहीं रहते, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपके मोबाइल फ़ोन वाईफाई से कनेक्टेड है तो आप एकदम क्रिस्टल क्लियर वॉइस कॉलिंग यहाँ पर कर सकते हैं। शुरुआत में जब आया था तब लोगों को ये नहीं लग रहा था कि वीओ वाईफाई सर्विस इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे, लेकिन जितना दिन आगे बढ़ा लोग वीओ वाईफाई सर्विस को यूज़ करने लगे तो लोगों को इसका अहमियत समझ में आया। तो वैसे एक टाइम के अंदर Vodafone Idea कंपनी का जो वीओ वाईफाई सर्विस है साउथ इंडिया के अंदर दो ऐसे सर्कल्स है जहां पर एक्सपांड कर दिया गया है, Andhra Pradesh एंड Telangana. ये जो दो सर्कल्स है यहाँ पर Vodafone Idea कंपनी अपने वीओ वाईफाई सर्विस को लॉन्च कर दिया है। देखिए, आज के डेट के अंदर अगर मैं टोटल सर्कल्स की बात करता हूँ जहां पर Vodafone Idea अपने वीओ वाईफाई सर्विस को लॉन्च किया है वो है Delhi, Kolkata, Gujarat, Rajasthan, UP East, UP West, Mumbai, Maharashtra and Goa, West Bengal, Haryana, Kerala, Karnataka, Bihar, Tamil Nadu, Telangana and Andhra Pradesh. तो ये जो सारे सर्कल्स है यहाँ पर Vodafone Idea अपने वीओ वाईफाई सर्विस को अवेलेबल करवा दिया है। Vodafone Idea कंपनी का कुछ मेजर ऐसे सर्कल्स है जहाँ पर अभी तक वीओ वाईफाई अवेलेबल नहीं है, जैसे मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करता हूँ, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़, आसाम, ये जो सारे सर्कल्स हैं यहाँ पर अभी तक वीओ वाईफाई सर्विस को अवेलेबल नहीं करवाया गया है, लेकिन बाकी सारे जगह के अंदर Vodafone Idea कंपनी अपने वीओ वाईफाई सर्विस को अवेलेबल करवा दिया है।
अभी देखिए, आप जो स्मार्टफोन यहाँ पर यूज़ करते हैं वहाँ पर अगर by default VO WiFi service available है, अगर आप रिसेंटली कोई स्मार्टफोन खरीदें या नया कोई ब्रांड का नया कोई मॉडल का स्मार्टफोन खरीदें तो वहाँ पर वीओ वाईफाई अवेलेबल होंगे और vodafone idea कंपनी की जो वीओ वाईफाई सर्विस है वो यहाँ पर आ, मिल जाएंगे आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आप जो स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं वो अगर थोड़ा पुराना है लेकिन वीओ वाईफाई सपोर्ट वहाँ पर है तो, तो simply my V I dot com के ऊपर जाइए और वहाँ पर से जाकर अपना मॉडल नंबर चेक कर सकते हैं कि आपका जो मॉडल है वो वीओ वाईफाई को सपोर्ट करते हैं या नहीं करते हैं। आशा करते हैं कि मैक्सिमम मॉडल के अंदर वीओ वाईफाई सपोर्ट करेंगे, लेकिन थोड़ा पुराना मॉडल अगर आप यूज़ कर रहे हैं और आपको वीओ वाईफाई सर्विस नहीं मिल रहा है तो सिंपली आप vodafone idea के वेबसाइट के ऊपर जाकर चेक कर सकते हैं और वी आई कंपनी धीरे धीरे हर एक मॉडल के साथ वीओ वाईफाई को अवेलेबल करवा दिया है। अभी देखिए vodafone Idea कंपनी का जो प्रेजेंट सिनेरियो है वो आप इससे काफ़ी अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। जो सर्विस जियो एयरटेल जैसे कंपनी काफ़ी पहले लॉन्च किया था, अभी जियो एयरटेल कंपनी 5G के ऊपर शिफ्ट करे, 5G NR voice calling देने की कोशिश कर रहे हैं, उस जगह के अंदर vodafone Idea कंपनी 4G के ऊपर अपने voice over wifi सर्विस को भी यहाँ पर लॉन्च नहीं कर पाए। ये काफ़ी ज़्यादा अनफॉर्चुनेट है vodafone Idea कंपनी के लिए। लेकिन यही अपडेट हमारे पास निकल कर आया था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye take care. आपसे मुलाकात होगी ऐसी कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।